भाइयों राम राम। आज फिर आपका चैनल Real Baba Voice में। कोई भी कवि, मैं आज ये चर्चा कवि की अंतस्थिति के बारे में करना चाहूँगा। कोई भी कवि या लेखक, उसके पास तीन प्रकार का ज्ञान होता है। एक अंदर का ज्ञान, जिसमें वेद शास्त्र और उपनिषदों का कोई काम नहीं होता अंतर के ज्ञान में। अंदर की महसूस करने की, अनुभव की स्थिति। दूसरा है स्मृति। स्मृति उसने ज्ञान को इकट्ठा किया है वेदों से, शास्त्रों से, संसार से। तीसरा है विज्ञान, जो बाह्य जगत है। अब कवि को बाह्य जगत की जानकारी होनी बहुत ज़रूरी है, नहीं तो सामने वाला उसे बेवकूफ़ समझ जाएगा। उस समय कम से कम उतना ज़रूर जाने जितना सामने वाले यानी पब्लिक जानती है। उसके अंदर की भावना की तसल्ली सामने वाले को सही होने की तभी दी जा सकती है जब वो बाह्य जगत के बारे में जानता हो। जिस प्रकार उदाहरण देता हूँ मैं, आज का साधु आज की युवा पीढ़ी के फिट नहीं बैठता, क्योंकि आज की युवा पीढ़ी बाह्य जगत के बारे में उस साधु से कुछ ज़्यादा जानती है। और सामने वाले से यदि वो साधु कुछ ज़्यादा जानता हो तो वो ये तसल्ली दिलाने में कामयाब होता है कि मैं साधु हूँ और साधु के साथ मुझे जानकारी है। फिर वो अंदर की स्थिति को सामने वाले के दिमाग में ठूस सकता है। यही कवि की पोजीशन होती है। बाह्य जगत के बारे में आज की युवा पीढ़ी ज़्यादा जानती है, इसलिए पुराने कवियों पर कम विश्वास करती है, क्योंकि भौतिक जीवन चेंजेबल है, चेंज होता है।
अब पुराने जो कवि थे वो उस समय, उस टाइम समकालीन विज्ञान के जानकार थे। ये अलग बात है आज विज्ञान चेंज हो गया। तो उस विज्ञान के जितने जानकार थे जिस स्तर पर, उसी स्तर के माध्यम से पब्लिक के दिमाग में एंट्री की और फिर अपने अंतर जगत का प्रयोग किया और स्मृति का प्रयोग किया, तीनों का समावेश मिश्रण करके इनका प्रयोग किया। आज फिर वही बात, पंडित लख्मीचंद जी और और कवियों के बीच का फैसला, अंतर क्या क्या रहा। पंडित लख्मीचंद जी ने निन्यानवे परसेंट स्टेबल चीज़ें गाई हैं, वो चीज़ें गाई हैं जो बदलती नहीं। एक परसेंट उनकी मजबूरियाँ रही होंगी बाह्य जगत को गाने की। मैं उदाहरण देता हूँ, नहीं तो आपको भी तसल्ली नहीं होगी। भूपुरंजन सांग बनाया, पूरा का पूरा अंतर जगत था। अब बाह्य जगत के बिना पब्लिक के दिमाग में एंट्री कैसे हो? फिर उसका रूपांतरण कर दिया, उसको पद्मावत में रूपांतरित कर दिया। और पद्मावत बनाई तो बाह्य जगत का सहारा लिया गया, श्रृंगार रस, सर चोटी कर लगा बोरला साज और डांडे बाली, सर के ऊपर चीर चीर हजारी मर जोबन का पाली, ये सभी बाह्य जगत की चीज़ें और अंतर के जगत से यानी डबल मीनिंग वाली बात है। अब आने वाले एक हज़ार साल में, दो हज़ार साल में उन चीज़ों का पता ही नहीं चलेगा पब्लिक को, साज और डंडे वाली क्या होते हैं, साज और बोरला क्या होता है। अब कवि समय बीतने पर अपना वजूद कम कर देता है, क्योंकि जिस टाइम कविता लिखी जाती है उस टाइम स्टिक होती है, और बाद में बाह्य जगत, मैंने पहले बताया तीन चीज़ें हैं, बाह्य जगत, अंतर जगत और स्मृति। बाह्य जगत चेंजेबल है, अब यदि लख्मीचंद की कविता में यह ढूंढा जाए कि कौन सी कार कैसी है और कौन सी ठीक रहेगी, तो वहाँ उस समय ये चीज़ें नहीं थी। लेकिन अंतर का जगत, ध्यान रखना, मैं उसी पॉइंट पर ला, ला रहा हूँ समझा बुझा के, अपने आप को भी समझा रहा हूँ मैं, मुझे भी कम ज्ञान है कि अंदर के जगत और प्रकृति ये ही स्टेबल हैं, बाकी सब कुछ चेंजेबल है। और बाह्य जगत के सहारे बिना कविता लोगों के समझ में नहीं आएगी, जिस प्रकार भूपुरंजन नहीं आया। और पंडित जी ने निन्यानवे परसेंट अंदर का जगत और फिर उसकी स्मृति वेद और शास्त्र से मैच करके, क्योंकि अंदर का जगत मैच करता है वेदों से। आपने वेद पढ़े नहीं, आप मुंह से कोई सत्य का शब्द निकालते हो, वो वेद के अंदर मिलेगा। आपका क्या दोष है, आपने वेद पढ़े नहीं। और मैं तो इस कॉन्फिडेंस में भी हूँ कि वेद हमारे विचारों जैसे मिल गए। मैं वेद जैसा तो जब हूँ ना, जब वेद मैंने पढ़े हूँ। मेरे जैसे वेद हैं, आपके जैसे वेद हैं, आपके विचारों के जैसे वेद हैं, सत्य के जैसे वेद हैं, सत्य हैं। बाह्य जगत टोटली पॉइंट ये है, भौतिक चीज़ें बाह्य जगत की चीज़ों के बिना कविता संभव नहीं है। संभव तो है, जैसे कबीरदास जी, रविदास जी महान कवि हुए हैं, बट लोगों के दिमाग में नहीं घुसेड़ सकते, वो हवा में रह जाएंगी। जैसे कबीरदास की बहुत सी कविताएं हवा में हैं, सिर्फ अंदर के जगत पे बोला जाए तो। अब बा-, बाहरी जगत के उदाहरण दे दे के, उदाहरण दे दे के, दे दे के, अंदर के साथ मिश्रण करके और स्मृतियाँ, सारे वेद शास्त्र उपनिषद पुस्तकों का ज्ञान मिश्रण करके कविताएं अच्छी लगती हैं। और वो अच्छी समय गुजरने के बाद दस परसेंट अपना वजूद खो देती हैं, क्योंकि बाह्य जगत से संबंधित सारी चीज़ें फीकी पड़ जाती हैं। अब मैं लास्ट में एक पॉइंट कहना चाहूँगा, और कवियों में और पंडित लख्मीचंद जी में क्या अंतर है।
किसी चीज़ का मिश्रण किया जाए अस्सी बीस, अस्सी परसेंट अंतर का जगत, बीस परसेंट बाहर का। या दूसरे कवियों ने किया है बीस अस्सी, बीस अंदर का जगत, अस्सी बाहर का, क्योंकि अंदर का जगत अपना होता है, प्योर अपना, और प्योर अपना ज्ञान, ज्ञान शब्द ना भी को अंदर की अनुभूति, ज्ञान में तो फिर बाह्य जगत भी जुड़ जाएगा। अंदर की अनुभूति जितनी होती है कवि की कविता उतनी ही लंबी चलती है। हज़ार साल, दो हज़ार साल, दस हज़ार साल, क्या पता कितनी चल जाए। अंदर की जगत स्टेबल है, स्टेबल चीज़ें ज़्यादा चलती हैं, चेंजेबल चीज़ें थोड़ी चलती हैं। शायद मैं आपको ना समझा पाया हूँ, पर आपको एक अनुभूति, एक महसूस करने, मैं क्या महसूस कर रहा हूँ वो ज़रूर समझ गए होंगे आप। धन्यवाद।